दोस्तों, जब से handbrake software का लेटेस्ट वर्जन लॉन्च हुआ है तब से ये window 10 में काम नहीं कर रहा है। अब काम क्यों नहीं कर रहा कुछ मुझे पता नहीं है इसके बारे में, पर अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है जब आप handbrake software को डाउनलोड कर रहे हो, उसके बाद जब इसको आप रन करते हो तो वहाँ पर लिखा आता है कि डॉट नेट को डाउनलोड करो, ठीक है, मतलब कि ये सॉफ्टवेयर काम नहीं कर पाता। तो इस केस में दोस्तों आपको किस तरीके से handbrake software को यूज़ करना है, तो देखिए आपको को क्या करना है, मैं आपको दिखा देता हूँ ये प्रॉब्लम आखिर आ क्यों रही है। तो यहाँ पर आप आओगे डाउनलोड में, देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, एक सेकंड, ये देखिए यहाँ पर मैंने दो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करे हैं हैंड ब्रेक के। जो पहला वर्जन है वो है 1.4.2, जो ये वाला वर्जन है ये लेटेस्ट वर्जन है 1.4.2, ये लेटेस्ट वर्जन है, ठीक है। अगर आप इसको डाउनलोड करोगे तो ये काम नहीं करेगा, ये दिखा देगा कि डॉट नेट को डाउनलोड करो और आप जब डाउनलोड कर लोगे उसको भी, उसके बाद भी ये रन नहीं होगा, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको ये वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, ये वाला वर्जन डाउनलोड करना है हैंड ब्रेक 1.0.7, ये वाला आपको डाउनलोड करना है 1.0.7, ठीक है। ये वाला डाउनलोड करोगे तो आपके सॉफ्टवेयर में ये काम करेगा पहले की तरह। ये पुराना वर्जन है और इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हो। आप सिर्फ गूगल पे टाइप करना डाउनलोड हैंड ब्रेक 1.0.7, ठीक है, तो ये वर्जन आपके सामने आ जाएगा। मैं आपको और दिखा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा क्लियर रहे, आपको दिखाई दे रहा होगा, ये देख लीजिए आप, ये वाला है, सॉरी ये वाला है ना 1.0.7, ये वाला सॉफ्टवेयर आपको डाउनलोड करना है। उसके बाद ये काम करेगा अच्छी तरीके से। इस video में इतना ही, और अगर आपकी थोड़ी सी भी हेल्प हुई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नया चैनल है और आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए स्टे ट्यून, गुड बाय।